रेट से भरे एक टरक ने सरवानिया महराज में एक पुलिस कर्मी सही दो लोगों को कुचल दिया पुलिस कर्मी के हालत गंबीर है उन्हें उद्यपूर रेफर कर दिया गया है राजस्तान से मधिपर्देश में अवेत रूप से रेत का परिवहन कर रहे एक टरक चालक ने सरवानिया पुलिस चोकी के एक जवान सही दो लोगों को कुचल दिया जिसमें पुलिस जवान की हालत गंबीर होने पर उद्यपूर रेफर कर दिया गया है जबकि दूसरे घायल का इलाज जीलास्पताल में चल रहा है सरवानिया पुलिस ने मोके पर ट्रक ड्राइवर को गिरफतार कर ट्रक चप्त कर लिया है सरوانیا पुलिस के मुताबिक पुलिसचोकी सरوانیا महाराज पदस्त दिवान भानुपरता पुरोहित अपनी बाइक से सरवानय की तरफ आ रहे थे वही उनके पीछे एकसल गाड़ी पर मांगिलाल पिता गब्बा बंजारा चल रहे थे सरवानिय महाराज रोड पर सामने आ रहा है ट्रक चालक ने कुचल दिया इस दुरगटना में दोगंभीर गायल हो गए जिने हंड्रेट डायल की मदद से नीमस जिलास्पताल पहुचाया गया जिस ट्रक ने दोनों गायलों को कुचला वर ट्रक रेत से भरा था और आजस्तान की मसान नदी से रेत भर कर ला रहा था मोकी पर पुलिस कर्मियों ने पुष्टाज की तो रेत का अवेत परिवहन सामने आया है पुलिस ने चाला को गिरफतार कर जांच प्रकरन दर्ज कर लिया है सरवानिया चोकी प्रभारी शिवरा से खींची ने बताया कि गायल पुलिस कर्मियों को उद्यफपूर इलाज के लिए रेफर कर दिया गया है है गनेसपूरा के मांगिलाल बन्जार करके उनको वी चोटे लगी है दीवान जी को शिर में चोटे लगी है रगसाप के दोवरा भी टीट्मेंट अप्रात्मिक रिख चार किया गया है कि शिर में चोट होने से राक साप बोल रहें कि इनको बाहर रैफर कर देख सामने से वो लापर सामने से तेज गदी से आजा था सामने से एक्षेंट वाएं और ट्रक को वहां चोकी भी खड़ा करवा दिया गए है हाँ उसमें शाद रेती भरी हुई है